आज की वीडियो में हम squares and square roots exercise 6.4 and question number second को सॉल्व करेंगे। ओके, क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the number of digits in the square root of each of the following numbers without any calculation. Okay, ये जो कुछ आपके नंबर्स दिए गए हैं ना, ठीक है, इनके तो आपको पहले सबसे पहले स्क्वायर रूट निकालने हैं, ठीक है। स्क्वायर रूट निकालने के बाद क्या कह रहा है कि find the number of digit, ठीक है, जितनी भी डिजिट है ना उनके नंबर बताने हैं। मान लो कि यहाँ पे मान लो वन टू थ्री डिजिट लिखी है तो टोटल नंबर कितने हुए, वन टू थ्री नंबर हुए ना ये, ठीक है। नंबर ऑफ डिजिट्स, इन डिजिट्स के नंबर कितने हैं, ठीक है, तो ये बताना, find the number of digits in the square root of each of the following, ठीक है। ये कुछ नंबर्स दिए गए तो इसके स्क्वायर रूट निकल के आएंगे। उसके बाद आपको उसके क्या बताने हैं, नंबर ऑफ डिजिट्स बतानी है, ठीक है। और सबसे अच्छी बात है आपने यहाँ पे क्या कह दी है कि विदाउट एनी कैलकुलेशन, यहाँ पे बहुत टाइम बचा लिया आपका ये बात कह के, ठीक है, विदाउट एनी कैलकुलेशन। तो सबसे पहले करना क्या है, देखिए इससे ये क्वेश्चन सबसे सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। स्क्वायर रूट मतलब टू, देखिए बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा। स्क्वायर रूट में क्या होता है, टू होता है। कैसे ना, इसी तरह से तो लिखते हो आप स्क्वायर रूट, है ना। स्क्वायर का मतलब, चलो ये भी छोड़ो, स्क्वायर का मतलब तो दो ही होता है, वो भी समझ में आना चाहिए, स्क्वायर रूट नहीं समझ में आ रहा तो ठीक है। और कोई भी नंबर हुआ तो स्क्वायर रूट होगा तो वो कैसे होता है, मान लो कि, हम्म, ये फोर है, ठीक है, फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा, टू। कैसे, टू का स्क्वायर फोर हुआ, है कि नहीं। मतलब टू से ही कहने का मतलब है कि स्क्वायर रूट का मतलब टू है, स्क्वायर से ही आप समझ जाओ टू है। तो करना ये है, स्क्वायर का मतलब टू है तो यहाँ पे जो भी नंबर देखोगे आप तो दो की जोड़ी बना लोगे। जैसे इसमें ये दो नंबर है, ठीक है, एक जोड़ी में दो नंबर हो गए। इसी तरह से यहाँ पे भी एक जोड़ी में दो नंबर बनाओगे, ये बना ली एक जोड़ी, फिर ये अलग जोड़ी हो जाएगी। इसमें भले ही एक नंबर है लेकिन ये भी एक जोड़ी है, ठीक है। इसी तरह से ये एक जोड़ी, फिर ये एक जोड़ी, फिर ये सिंगल हो जाएगी, ठीक है। फिर इसी तरह से ये, ये, फिर ये, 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 समझ गया, समझ में आ गया ना। स्क्वायर मतलब दो और दो मतलब एक जोड़ी में दो नंबर, ठीक है। तो बस यही बताना है आपको, ठीक है। अभी देखिए आपको मैं प्रूफ भी करके दिखा दूंगा, ठीक है। इसमें कितनी जोड़ी बन रही है, एक। मतलब कितनी डिजिट होंगी इसके आंसर में? नंबर ऑफ़ डिजिट वन होगी। कैसे? ये किसका स्क्वायर है? एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, तो आठ का स्क्वायर है। स्क्वायर वही मैं आपको यहाँ पे समझा रहा था, स्क्वायर रूट कैसे होएगा? एट का स्क्वायर किया आपने, सिक्सटी फोर आया, ठीक है। फिर ये स्क्वायर यहाँ से हटा तो यहाँ क्या हो जाता है? सिक्सटी फोर हो जाता है। यही तो होता है अंडर, अंडर रूट, ठीक है। तो सेम इसी तरह से यहाँ पे भी है। यहाँ पे कितनी जोड़ी बन रही है? एक, दो, ठीक है। अब ये किसका स्क्वायर रूट है? ट्वेल्व का, है ना। अब तो आपको सीधे करते चले आना। देखिए वन टू थ्री, तीन नंबर होंगे, वन टू, टू नंबर होंगे, वन टू थ्री नंबर होंगे। था कि नहीं सिंपल? होप सो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.